हलो चो, स्वागत है आपका हमारी कुचिन क्लासेज में जिसका नाम है वेलोसिटी कुचिन क्लासेज बचो आज हम पढ़ने वाले हैं एक नया टॉपिक और उसका टॉपिक का नाम क्या है तो डाइनेमिक्स आप सर्कुलर मोशन और इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं सेंट्रिपिटल फोर्स तो बचो अब आप लुखोगे कि डाइनेमिक्स आप सर्कुलर मोशन होता क्या है तो बचो जभी भी सर्कुलर मोशन होती है तो उनके कुछ कारण होते होंगे कुछ ना कुछ की रिजन से वो सर्कुलर मोशन होती है तो वो क्या रिजन होती है जिनके कारण ये सर्कुलर मोशन होती है इनके हम स्टेडि कहां पर करने वाले हैं तो इनके हम स्टेडि डाइनमिक्स आप सर्कुलर मोशन में करने वाले है तो पहला कारण क्या है तो पहला कारण है centripetal force बच्चो आपने circular motion देखी थी circular motion क्यों होती है तो वो radial acceleration या centripetal acceleration या कारण होती है और ये radial acceleration या centripetal acceleration कोण provide करता है तो ये हमारा centripetal force है ये ही इसका radial acceleration या centripetal acceleration provide करता है जिसके कारण ही हमारा circular motion होता है तो अब इसके definition देख लेते हैं तो यह इसके definition आ सकते हैं आपको अगर आप बच्चों देखोगे, गौर करोगे कि आपने type of forces पढ़े थे जिसके अंदर gravitational force था, nuclear force था electromagnetic force था ऐसे बहुत सारे forces आपने देखे थे क्या वहाँ पर कहीं पर भी यह centripetal force नाम का word आया था तो centripetal force ऐसे को यह type नहीं है लेकिन अलग-अलग forces को हम centripetal force बोते हैं जैसे मान लिजिए आपने एक पत्थर लिया उस पत्थर को अपने रस्सी बांदी और आपने गूमना चालो किया क्या होगा वो circular motion करेगा वो circular motion क्यों करेगा वो हम दिखते हैं तो इसके लिए मान लिजिए मैंने क्या क्या यहाँ पर एक पत्थर ले लिया इस पत्थर को मैंने एक रस्सी बांदी यहाँ पर क्या क्या मैंने इसको एक रस्सी बांदी जब मैं यहां इसको घुमाऊगा तो क्या होगा इनर्शिया के काराण यह पत्था स्ट्रेट लाइन में मूग करने के कोशिश करेगा इसके पास टेंजेंशल वेलासिटी रहेगी लेकिन यह रसी कैसी है यह रसी है फिक्स जिसके कारण यहां पर टेंशन पैदा होगा अब टेंशन ही क्या करेगा यहाँ पर 번째 सेंट्रिप्टल फॉर्स का काम करेगा और उसी के कारण क्या होगा हमें एक सर्कुलर मोशन मिले जिन अब यहाँ पर यह सही द़्टेड़ के सर्किल नहीं बना है हाँ तो यह जो टेंशन है कि टेंशन ही यहाँ पर क्या करेगा तो tension ही यहाँ पर centripetal force का काम करेगा centripetal force का काम करेगा अब दूसरा example देते है आप लोगों को gravitational force पता है क्या पता है आपको? gravitational force तो माल लो हमारी अर्थ है और ये अर्थ सं का चक्कर काट रही है अब ये अर्थ हमेशा सीधी जाने चाहती है लेकिन सन के पास एक चीज है वो क्या है ग्रैविटेशनल फोर्स वो ग्रैविटेशनल फोर्स से इसको अपनी तरफ खीच के रगती है तो यह ग्रैविटेशनल फोर्स ही यहाँ पर क्या कर रहा है तो ग्रैविटेशनल फोर्स ही यहाँ पर सें इलेक्ट्रों यहाँ पर सुल्कूरल मोशन करता है. यह क्या होता है यह सिधे जाना चाहता है लेकंफ यहाँ पर यह जो नूक्लियस है यह इसको अपनी दर Doll छीच के रखता है। छोबता है नहीं है। जिसके कारण यहाँ पर क्या होती है। ये जो electron है, ये electron यहां पर circular motion करता है, इतना समझ में आगए, अब यहां पर क्या होता है, जो electrostatic force होता है, nucleus और electron के बीच में जो electrostatic force होता है, वही किसका काम करता है, तो वही इसका काम करता है centripetal force का, अई मत समझ में आपको अच्छा बच्चो से फॉर्स का फॉर्मुला किया होता है Everyone O यह हमने देखा था अब हमने रेडियल एसलेशन या सेंटी-पीटल एसमें कि फम नहीं तो ओक्षा फ्रमला था इक फॉर्मिला हं स्क्राइब दुसरा फ़र्मुला क्या था घ्El ग्रोट करों तो मुझे क्या मिलेगा मुझे तीन फॉर्मूले मिलेंगे वह पहला फॉर्मूले मिल और आरो मेंगा स्कुर्मूले मिलेगा अगर इसके यूनिट के बात करें तो इसका unit क्या आएगा, तो इसका unit आएगा Newton, और इसका dimension के बात करें, तो इसका dimension क्या आएगा, L1, M1, T to the power minus 2, ये इसका dimension आजाएगे, ऐसा unit आएगा Newton, और इसका dimension आएगा, L1, M1, T to the power minus 2, इसको note down करो, फिल इसके उपर numerical करते हैं, तो लिख लिए हैं बच्चों, तो मान लो मेरे पास एक कार है, और कार का मास है, 1500 kg, और ये एक circular track के उपर चक्कर काट रही है, जिसका radius है 250 meter, और यहाँ पर ये इस तरह circular चकर काट रही है, और यहाँ पर उसकी मान लो speed है, 90 km पर अवर, तो मुझे पुझा गया है कि इसका centripetal force क्या होगा, तो आए ये solve करते हैं इसको, तो formula क्या है बच्चों मेरे पास, MR omega square, ये formula है, दूसरा formula क्या है, MV square by R, ये और एक formula है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मास 15 kg है, ये इसके इसके इंडर नाल दूँगा, पड़ेगा, इसको meter per second की हिसाब से इसको convert करना पड़ेगा, तो 90 into 1000 divided by 60 into 60, तो ये यहाँ पर कर दिया, ये यहाँ पर कर दिया, तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आ गया, दुन दू और यहां पर क्या गा, पांच, अब यहाँ पर आ गया, पांच, तो ये कितना आ गया, या आ गया 25 meter per second, तो स्पीड क्या है, 25 meter per second, मैं क्या खुधर मेरे मुझे रेडियस भी पता है मुझे वेलॉसिटिट भी पता है उड़े मुंझे मास पर इपता है तो मैं सब वैल्यव यहां पर पूट कर दूँगा तो फ्रॉर्मला क्या हो जाएगा पंध्रासो गुनिला 25 गुनिला 25 डिवाइड बाई आर गेतना है दोसो पच्चिस सॉरी दोसो पचास यह 0 और 0 मर गया अब 25 में से 25 मर गया अब यहाँ पर मुझे क्या मिलेगा यहाँ पर डेड़ सो गुनिला 25 मिल जाता है तो यहाँ पर आंसर के आता है 3750 मिल्टर सॉरी 3750 न्यूटर इसका आंसर आता है इसको लोटन करो तो मुझे यहीं पर आज का लेक्चर हमारा खतम होता है तो कैसा लगा आपको अमारा लेक्चर अगर आप परसंद आये तो अपने दोस्तों के से लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर कीजिए थैंक यू